दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप Snapchat एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं और आपने गलती से डिलीट कर दिया है या आपने एक नया मोबाइल फ़ोन परचेज किया है और अपने पुराने वाले Snapchat ID को यहां पर लॉगिन करना चाहते हैं तो कैसे आप लॉगिन करेंगे, आपका सारा का सारा फोटो वीडियो आपका यहां पर आ जाएगा, यानी कि रिकवर हो जाएगा। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देख लीजिए और आपको पता चल जाएगा कि आखिरकार पुरानी ID को अपना रिकवर कैसे करते हैं, उसे हम फिर से लॉगिन कैसे करेंगे, या आप कह सकते हैं कि पुराने फ़ोन में जो आपने ID बनाया था वही ID अपने नए फ़ोन में कैसे आप लॉगिन करेंगे। बस आपको यहाँ पर एक बात को ध्यान रखना है कि आपने अकाउंट बनाते समय जो आपने ईमेल ID का यूज किया होगा या आपने मोबाइल नंबर का यूज किया होगा तो वो आपके पास होना चाहिए। password आपको पता हो या ना पता हो फिर भी आप रिकवर कर पाएंगे। तो हम यहाँ पर अपना Snapchat एप्लीकेशन open करेंगे। सबसे पहले आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। अगर आपके पास पहले से डाउनलोड है तो इसे आपको अपडेट कर लेना है लेटेस्ट वर्जन में। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है, देखने को मिलेगा लॉगिन और यहाँ पर आ जाता है साइन अप। साइन अप का मतलब होता है कि आपको यहाँ पर एक नया अकाउंट साइन अप करना है तो आप उस पर क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पर पुराना अकाउंट लॉगिन करना है तो आपको लॉगिन पर क्लिक कर लेना है। जब यहाँ पर आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपको परमिशन अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आपके फोन से डिटेक्ट कर लिया जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बोला जाता है कि अब आपको यहाँ पर सीधा password आपको डालना होगा और आपका अकाउंट ओपन होकर आ जाएगा। तो आपको password तो पता नहीं है तो अब आपको यहाँ पर फॉरगेट your password पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि अपने password को फॉरगेट करने के लिए अपना फ़ोन नंबर यूज करना चाहते हैं या ईमेल ID। इसीलिए मैंने आपको बताया था कि आपके पास ईमेल ID या आपके पास फ़ोन नंबर होना जरूरी है। तो हम यहाँ पर अपने फ़ोन नंबर को ही इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर देखने को मिलेगा ये मोबाइल नंबर आ चुका है। अगर आपका कोई दूसरा मोबाइल नंबर है तो आप इस पर क्लिक करके अपना मोबाइल नंबर यहाँ से चेंज कर पाएंगे। तो हम यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। जब आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक वेरिफिकेशन कोड भेजा गया है, जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, और वो हमारा यहाँ पर ऑटोमेटिक पड़ गया है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आपके पास कुछ इस तरीके से पेज आ चुका है। अब यहाँ पर आपको अपना password सेट कर लेना है और वही password आपको कंफर्म कर देना है। तो आपके Snapchat ID का password एक नया यहाँ पर बन जाएगा। तो जैसे कि हम यहाँ पर अपना एक password सेट करते हैं अपने ID का, मैंने यहाँ पर एक password सेट कर लिया है और यहाँ पर देखने को मिलेगा कि ये हमारा password पूरी तरीके से स्ट्रांग है। और उसके बाद यहाँ से हम सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज फिर से आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना वही password डाल देना है जो आपने अभी अभी यहाँ पर रीसेट किया है, यानी कि चेंज किया है। तो हम यहाँ पर अपना password फिलअप कर देते हैं। जब अपना password फिलअप करेंगे उसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपने कैमरे का परमिशन अलाउ कर देना है और यहाँ पर आपको कंटिन्यू कर देना है। तो हम यहाँ पर अपने कैमरे का परमिशन अलाउ कर देते हैं।
अलाउ करने के बाद यहाँ पर आपको इसे परमिशन दे देना है। परमिशन देने के बाद यहाँ पर आपको अपने माइक्रोफोन का परमिशन दे देना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा, जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा कि हमारा Snapchat यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब आपको यहाँ पर अपना फोटो वीडियो जो भी आपको देखना है उसके लिए आपको सबसे ऊपर आपको देखने को मिलेगा एक लाल कलर का आपको एक अकाउंट का आइकन, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपका यूजर नेम देखने को मिल जाएगा जो आपने बनाया होगा। उसके बाद आपको अपना नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद और भी आपको नीचे आना है और यहीं पर आपका जो गैलरी होगा वो आपका शो हो जाएगा और जितने सारे आपने फोटो खींचे होंगे वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो हम आ जाते हैं यहाँ से बैक। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर इस लंग स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको गो इट पर क्लिक कर देना है। गो इट पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके सामने आ चुका है Snapchat. तो आपने जितने सारे फोटो क्लिक किए होंगे वो आपके यहाँ पर शो हो जाएंगे। उसके बाद आपका कैमरा आ जाएगा, यहाँ पर आपके कैमरा के सारे फोटो आ जाएंगे। जो आपने स्टोरी लगाई होंगी वो यहाँ पर स्टोरी आ जाएंगी।